आज इस वीडियो में हम करने जा रहे हैं क्लास ट्वेल्थ POLITICAL SCIENCE के चैप्टर नंबर वन के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस और पाठ का नाम है शीत युद्ध का दौर यानी कि THE COLD WAR ERA। इसमें इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम में आपको पंद्रह क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो परीक्षाओं में बार बार पूछे गए हैं। तो शुरू करते हैं वीडियो को। पहला क्वेश्चन है, शीत युद्ध काल के दौरान संघर्ष में कौन सी दो विचारधाराएं शामिल थी? Which two ideologies were involved in the conflict during the Cold War era? तो ए है साम्यवाद और पूंजीवाद यानी कि Communism and Capitalism, बी है राजशाही और पूंजीवाद यानी कि Monarchism and Capitalism, सी है सांप्रदायिकता और पूंजीवाद यानी कि Communalism and Capitalism, और डी है उपरोक्त में से कोई नहीं यानी कि नन ऑफ द अबव। तो आपको बताना है कि ए बी सी डी में से कौन सा उत्तर ठीक है। उसके लिए आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो इसका जो सही जवाब है वो है ए Communism and Capitalism यानी कि साम्यवाद और पूंजीवाद। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, अप्रैल उन्नीस सौ उनचास में कौन सा संगठन अस्तित्व में आया यानी कि which organisation came into existence in April 1949। Option A है S E A T O, B है C E N T O, D है एन ए टी ओ यानी कि नाटो, और डी है वारसा पैक्ट। और आपको बताने के लिए कि इनमें से कौन सा सही जवाब है, समय शुरू हो रहा है अब। तो इसका सही जवाब है सी एन ए टी ओ यानी कि नाटो। तो नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी organisation जो है ये 1949 के अप्रैल मंथ में अस्तित्व में आया था। क्वेश्चन नंबर तीन है, वारसा संधि का नेतृत्व डैश द्वारा किया गया था यानी कि यहाँ पे आपको उस देश का नाम बताना है जिसने वारसा संधि का नेतृत्व किया यानी कि the Warsaw pact was led by dash. तो ऑप्शन ए है जापान, बी है ब्रिटेन, सी है इटली और डी है सोवियत संघ यानी कि द सोवियत यूनियन। तो आपको बताना है ए बी सी डी में से किसने वारसा संधि का नेतृत्व किया था। उसके लिए आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो इसका जो सही जवाब है वो है डी सोवियत संघ यानी कि the Soviet Union. Question number चार है, निम्नलिखित में से कौन सा देश नाटो का सदस्य नहीं था यानी कि which of the following countries were not a NATO member. Option A है जर्मनी, बी है चेक गणराज्य यानी कि द चेक रिपब्लिक, सी है फ्रांस और डी है भारत यानी कि इंडिया। तो आपको बताना है कि ए बी सी डी में से कौन सा उत्तर ठीक है। उसके लिए आपका समय शुरू हो रहा है अब।
तो इसका सही जवाब आपके सामने हाजिर है। इसका जवाब है भारत यानी कि इंडिया, यानी कि भारत जो है वो नाटो का यानी कि नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी organisation का मेंबर नहीं है। क्वेश्चन नंबर पाँच है, पश्चिमी गठबंधन का नेतृत्व डैश द्वारा किया गया था, यानी कि the Western Alliance was headed by dash. तो ऑप्शन ए है संयुक्त राज्य अमेरिका यानी कि द यूनाइटेड स्टेट्स, और बी है ब्राज़ील, सी है सोवियत संघ यानी कि द सोवियत यूनियन, और डी है बाल्कन देश यानी कि बाल्कन कंट्रीज। तो आपको बताना है कि किसने पश्चिमी गठबंधन यानी कि वेस्टर्न अलायंस का जो लीडरशिप की थी, हेड किया था, उसके लिए आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो इसका जो सही जवाब है वो है संयुक्त राज्य अमेरिका यानी कि द यूनाइटेड स्टेट्स। तो ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छः, सोवियत संघ से राजनयिक और वित्तीय सहायता प्राप्त करने वाला द्वीपीय देश था, यानी कि जो आइलैंड के ऊपर है, एक द्वीप वाला देश है, वो देश कौन सा था? The island country that received both diplomatic and financial aid from the Soviet Union was. तो ऑप्शन ए है जापान, बी है क्यूबा, सी है श्रीलंका और यानी कि सिलोन, और डी है नॉर्वे। तो आपको बताना है कि ए बी सी डी में से कौन सा उत्तर ठीक है। तो उसके लिए आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो इसका जो सही जवाब है वो है बी, क्यूबा। अब अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सात, 1960 के दशक में दो महाशक्तियों के बीच हस्तांतरित समझौता निम्नलिखित में से कौन सा था? यानी कि which one of the following is an agreement signed between the two super power starting in the nineteen sixties, यानी कि 60 के दशक में जो हुआ है समझौता उसको आपको बताना है। तो ऑप्शन ए है बर्लिन पैक्ट, और बी है सीमित प्रशिक्षण प्रतिबंध संधि यानी कि limited test ban treaty, C है मास्को समझौता यानी कि मॉस्को एग्रीमेंट, और डी है वारसा पैक्ट। तो आपको बताना है कि 1960 के दशक में दो महाशक्तियों के बीच में कौन सा समझौता हुआ, उसके लिए आपका समय शुरू हो रहा है अब। समय समाप्त हुआ। इसका सही जवाब है बी, सीमित प्रशिक्षण प्रतिबंध संधि यानी कि limited test ban treaty. Question number आठ है, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद की अवधि के दौरान यूएसए और यूएसएसआर के बीच प्रतिद्वंदिता को डैश के रूप में जाना जाता है। The rivalry between USA and USSR during the post Second World War period is known as dash. तो ऑप्शन ए है रंगभेद यानी कि अपार्थाइड, बी है शीत युद्ध यानी कि कोल्ड वार, सी है गुटनिरपेक्षता की नीति यानी कि policy of non alignment, D है गर्म युद्ध यानी कि हॉट वार। तो आपको बताना है कि इसमें से सही जवाब कौन सा है, उसके लिए आपका समय शुरू हो रहा है अब।
तो इसका सही जवाब है बी, शीत युद्ध यानी कि कोल्ड वार। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नौ, 1961 में घटी घटना थी, यानी कि 1961 में जो घटना हुई है उसको आपको बताना है। The event that took place in 1961 was, option A है बर्लिन की दीवार का निर्माण यानी कि the construction of Berlin wall, B है अफगानिस्तान में सोवियत हस्तक्षेप यानी कि Soviet intervention in Afghanistan, C है कंबोडिया में वियतनामी हस्तक्षेप यानी कि वियतनामीज इंटरवेंशन इन कंबोडिया, और डी है जर्मनी का एकीकरण यानी कि द यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी। तो आपको बताना है कि ए बी सी डी में से कौन सी घटना 1961 यानी कि 1961 में हुई थी। तो उसके लिए आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो इसका जो सही जवाब है वो है ए, बर्लिन की दीवार का निर्माण यानी कि the construction of Berlin wall. Question number 10 है, सोवियत संघ ने क्यूबा में परमाणु मिसाइलें कब रखी थी, यानी कि when USSR placed nuclear missiles in Cuba. Option A है 1960 यानी कि 1960, बी है, अ, 1961 यानी कि 1961, सी है, अ, 1962 यानी कि 1962 और डी है 1963 यानी कि 1963। तो आपको बताना है कि किस साल में क्यूबा में सोवियत संघ ने परमाणु मिसाइलें तैयार की थी अमेरिका को टारगेट करने के लिए। तो उसके लिए आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो इसका जो सही जवाब है वो है सी, उन्नीस सौ बासठ यानी कि 1962 में। क्वेश्चन नंबर 11 है, सीटो का पूर्ण रूप क्या है, यानी कि what is the full form of S E A T O, SEATO. तो ऑप्शन ए है दक्षिण पूर्व एशियाई कार्य संगठन यानी कि South East Asian Task Organisation, B है दक्षिण पूर्व एशियाई संधि संगठन यानी कि South East Asia Treaty Organisation, C है दक्षिण पूर्व एशियाई टेली संगठन यानी कि South East Asian Tele Organisation, D है दक्षिण पूर्व एशियाई टीम संगठन यानी कि South East Asian Team Organisation. तो आपको बताना है ए बी सी डी में से कौन सा उत्तर ठीक है। तो उसके लिए आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो इसका जो सही जवाब है वो है बी, दक्षिण पूर्व एशियाई संधि संगठन यानी कि South East Asian Treaty Organisation. अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12, CENTO का पूर्ण रूप क्या है, यानी कि what is the full form of S E N T O. तो ऑप्शन ए है केंद्रीय कार्य संगठन यानी कि the central task the central task organisation, B है केंद्रीय संधि संगठन यानी कि the central treaty organisation, C है केंद्रीय टेली संगठन यानी कि the central tele organisation, D है केंद्रीय टीम संगठन यानी कि द सेंट्रल टीम ऑर्गेनाइजेशन। आपको बताना है कि ए बी सी डी में से कौन सा उत्तर ठीक है। तो उसके लिए आपका समय शुरू हो रहा है अब।
समय समाप्त हुआ। इसका जो सही जवाब है वो है बी, केंद्रीय संधि संगठन यानी कि the central treaty organisation. Question number तेरह, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद दुनिया को डैश ब्लॉकों में विभाजित किया गया था। After the second world war the world was divided into the blocks of dash. तो ऑप्शन ए यूएसए और यूके यानी कि यूएसए एंड यूके, बी है यूएसएसआर और चीन यानी कि यूएसएसआर एंड चाइना, सी है जापान और कोरिया यानी कि जापान एंड कोरिया, और डी है यूएसए और यूएसएसआर यानी कि यूएसए एंड यूएसएसआर। तो आपको बताना है ए बी सी डी में से कौन सा जवाब इसका सही जवाब है, जिसके बाद विश्व जो है दो खेमों में विभाजित हो गया था द्वितीय विश्व युद्ध के बाद यानी कि सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद। तो उसके लिए आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो इसका जो सही जवाब है वो है डी, यूएसए और यूएसएसआर यानी कि USA and USSR. Question number चौदह है, नव उपनिवेशवाद का विरोध करने वाला व्यक्ति था यानी कि the person who opposed neo colonialism was. तो ऑप्शन ए है चर्चिल, बी है ब्रेजनेव, सी है क्रुश्चेव और डी है क्वामे नक्रमा। तो आपको बताना है ए बी सी डी में से कौन सा उत्तर ठीक है। तो उसके लिए आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो ऑप्शन डी है क्वामे नक्रमा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पंद्रह, पहला गुटनिरपेक्ष सम्मेलन बेलग्रेड में कब आयोजित किया गया था यानी कि when was the first non aligned conference held in Belgrade. तो ऑप्शन ए है 1960 यानी कि 1960, ऑप्शन बी है 1961 यानी कि 1961, ऑप्शन सी है उन्नीस सौ बासठ यानी कि 1962 और ऑप्शन डी है उन्नीस सौ तिरसठ यानी कि 1963। तो आपको बताना है ए बी सी डी में से कौन सा उत्तर ठीक है। तो उसके लिए आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो इसका जो सही जवाब है वो है 1961 यानी कि 1961। तो इसके साथ ही ये क्विज समाप्त हुई। आपको अपना स्कोर कैलकुलेट करना है और बताना है कि 15 में से आपको कितने अंक मिले हैं और उसको आप कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा। और साथ ही साथ जो है आपको ये बता दूं कि मैं इसके डिस्क्रिप्शन में एक लिंक एक वर्कशीट के रूप में डाल रहा हूं, तो आप उस वर्कशीट को एक बार सॉल्व करके खुद से देखिए कि आपको इनमें से कितने प्रश्न जो हैं वो याद रहे, उनके जवाब याद रहे। तो इसके साथ ही ये वीडियो समाप्त हुआ। आपने जो कीमती समय दिया उसके लिए धन्यवाद। अपने स्कोर को कैलकुलेट करके कमेंट बॉक्स में बताइए कि 15 में से कितने अंक मिले हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन दबाएं और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस तरह के रेड बटन अगर हो तो उसे दबाकर सब्सक्राइब कर लें। अगर ऑलरेडी सब्सक्राइब्ड है तो फिर दोबारा उसको सब्सक्राइब करने की आवश्यकता नहीं है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि और लोग भी इस वीडियो का फ़ायदा उठा सकें। धन्यवाद।